सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल मानो या ना मानो को और दबाईए बेल आइकन लेटिस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे अस्थान के बारे में बताऊंगी जो कहलाता है सुर्ग का दर्वाजा मानो या ना मानो दुनिया भर में कई ऐसी दुरलब जगें हैं जिनके बारे में जानकर काफी हैरत होती है और ये जगें लोगों को काफी लुभाती है इन में से कुछ को जहां इंसानों ने अपनी महनत से बनाया है वहीं कुछ को इस प्रकृती ने खुद अपने हाथों से बनाया है ऐसा ही एक अस्थान है भारत का सबसे आखरी गाउं माना गाउं इसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं यह गाउं बद्री नाथ से 3 किलो मीडर आगे समुंदर तल से 18,000 फूट की उचाई पर बसा है यह गाउं सरस्वती नदी के किनारे बसा एक बहुत ही खुबसूरत गाउं है यह भारत चीन और तिबबत की सीमा पर बसा है यह गाओं हिमाले की पहाडियों से घिरा हुआ है माना गाओं का परानिक नाम मनि भद्र है यहाँ पर सरस्वती नदी और अलकनन्दा नदियों का संगम भी होता है यहाँ पर कई मंदिर और गुफाएं बहुत फेमस हैं माना जाता है कि जब पांडो स्वर्ग जाने के लिए इस जगत से गुजरे थे तो उन्होंने सरस्वती नदी से रास्ता मांगा था लेकिन सरस्वती नदी द्वारा रास्ता ना दिये जाने के कारण उन्होंने नदी में दो बड़ी-बड़ी शिलाएं डाल कर इस पर पुल बना दिया और पांडो इसे पुल से होकर स्वर्ग की ओर गये थे माणा में महभारत के रचनाकार वेद व्यास जी का मंदिर भी है कहा जाता है कि उस काल में व्यास जी इसी गुफा में निवास करते थे व्यास जी के इस मंदिर में उनके पुत्र शुक्र देव वो वल्लब भाई की प्रतिमा भी विराजमान है इसके अलावा यहां विश्णु जी की एक प्राचीन प्रतिमा भी है ऐसा माना जाता है कि जब भगवान गणेश वेद लिख रहे थे उस समय सरस्वती नदी अपने पूरे वेग से बह रही थी जिसके कारण वहां बहुत शोर हो रहा था जिससे गणेश जी के काम में खलल पड़ रहा था पहले तो गणेश जी ने सरस्वती जी को शान्त होने को कहा लेकिन वो नहीं मानी तो गणेश जी ने सरस्वती नदी को विलुप थोने का श्राब दिया था इसके अलावा माना अपने प्रटनिय अस्थलों के कारण भी काफी जाना जाता है अगर आप यहाँ आए तो ट्रेकिंग का भिलुफ्ट उठा सकते हैं और अगर आप चाय के शौकीन है तो आप देश के सबसे आखरी चाय की दुकान से चाय जरूर पी है दोस्तों आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी इसके बारे में अपने कमेंट हमें जरूर लिखें आप हमारे इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं हमारे चैनल मानो या ना मानो को सब्सक्राइब कर सकते हैं तथा इस वीडियो को अपने दोस्तों और अपने परिवार जनों के साथ शेयर करना ना भूलें दोस्तों इसी तरह की अध्भुत अविश्वसनिये अकल्पनिये मानिताओं और घटनाओं के लिए देखते रहिए मानो या ना मानो दोस्तों अब आप हमारे लेटिस्ट वीडियो देख सकते हैं और भी जल्दी हमारे एप को इंस्टॉल करके इसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर जाके बस मानो या ना मानो हिंदी स्टोरी सर्च करें जो है बिल्कुल फ्री और इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा